सफ़ेद टूटते झड़ते बालों से परेशान हो चुके हो तो सिंपल सी रेमेडी है, इसको आजमाइए और बहुत ही अच्छी तरह से वर्क करती है। तो इसके लिए आपने एक खाली कंटेनर या बाउल ले लेना है और उसमें डालना है rosemary and curry leaf powder. इसके क्या कहने दोस्तों, बहुत ही अच्छी तरह से वर्क करता है। मेरे पास पाउडर फॉर्म में था, ऑनलाइन मंगवाया था, लिंक प्रोवाइड कर दूंगी, आप वहां से चेकआउट कीजिए। या फिर रॉ फॉर्म में आपके पास है, नियर बाई शॉप से भी मिल जाता है, वहाँ से भी आप इसको लेके यूज़ कर सकते हो। जो तरीका आपको इजी लगे, ईजी टू यूज़ हो और इफ़ेक्टिव लगे, आप वो इस्तेमाल कीजिए। हर बार रेमेडी बदलने से आपके बालों में थोड़ी प्रॉब्लम होगी। देखिए, कोई भी चीज़ हम इस्तेमाल करते हैं, आयुर्वेदिक होती है, तो उसको वर्क करने में थोड़ा टाइम लगता है। ये कोई केमिकल नहीं है कि झटपट असर दिखा दे। तो यहाँ पे मैंने वन टीस्पून इसको डाल दिया अपने क्वांटिटी के हिसाब से जितना बनाना है। और फिर आपने इसमें डालना है ऑयल, अपना फेवरेट कोई भी ऑयल डाल सकते हो। तो मैंने मस्टर्ड ऑयल डाल दिया। इस तरह से अगर आप इस्तेमाल करोगे ना तो क्या कहने, बहुत ही अच्छी तरह से वर्क करता है, आपके बालों को नरिश करेगा। टूटने झड़ने की प्रॉब्लम है तो वो भी दूर करेगा, बालों को ट्रीट करेगा अच्छी तरह से। इसको अच्छी तरह से मिक्स कर दीजिए। इसका दूसरा तरीका भी है दोस्तों, आप एक कांच के कंटेनर में इसको सभी सभी इंग्रेडिएंट्स को डाल करके धूप में रख दीजिए थोड़े दिनों के लिए। अगर धूप हल्की है तो चार से पाँच दिन या हफ्ता लगा के रखिए इसको, और अगर धूप तेज़ है तो एक दिन में ये रेडी हो जाता है। या आप डबल बॉइलिंग मेथड का भी इस्तेमाल कर सकते हो। और ये अच्छी तरह से मिक्स करने के बाद अब आपने इसमें डालना है हिबिस्कस एंड मेथी पाउडर। मेरे पास पाउडर फॉर्म में था तो मैंने यही डाला, अगर आपके पास रॉ फॉर्म में है तो भी डाल सकते हो। इसको डालने के बाद अगर आपको ऑयल तुरंत चाहिए तो आप इसको डबल बॉइलिंग के मेथड से इस्तेमाल कीजिए, नहीं तो एटलीस्ट छः घंटे तक के लिए इसको रख दीजिए, जिससे कि जितनी भी प्रॉपर्टीज़ हैं इस इंग्रेडिएंट के वो सारे इस ऑयल में आ जाएंगे। तो ये भी सेम क्वांटिटी में डालना है, ध्यान रखिए। जो भी आप डालोगे, जितना भी आप डालोगे सेम क्वांटिटी में रखिएगा। और जो ऑयल की क्वांटिटी है थोड़ी सी ज़्यादा, जिस तरह से ये अच्छी तरह से मिक्स हो जाए। और इसको बस अच्छी तरह से मिक्स कीजिए और आपका ऑयल बन करके रेडी है। अगर आप चाहते हो कि इस ऑयल के साथ और ऑयल्स मिक्स कर दे, जैसे विटामिन ई, कैस्टर ऑयल, अगर बालों की झड़ने की प्रॉब्लम है, काफ़ी पतले बाल है, काफ़ी थिन है, तो आप कैस्टर ऑयल डालिए, ऑलिव ऑयल डालिए। और हाँ, विटामिन ई का ऑयल भी काफ़ी फ़ायदा करता है, बालों को टूटने झड़ने से रोकता है, नरिश करता है, तो वो डाल सकते हो आप। और मिक्सचर बना सकते हो ऑयल्स का। और कोई इंग्रेडिएंट डालना चाहते हो तो कोई भी इशू नहीं है, आप इजीली डाल सकते हो। पावरफुल ऑयल बन करके आपका रेडी हो जाएगा। आपने इसको ओवरनाइट या एटलीस्ट टू आवर्स तक के लिए लगा करके रखना है, अप्लाई करना है। और फिर उसके बाद शैम्पू से वॉश कर लीजिए। वीकली दो बार या तीन बार लगाइए, काफ़ी अच्छा रिजल्ट आपको मिलेगा देखने को। तो इस तरह से इस्तेमाल कीजिए और अपना फीडबैक मेरे साथ जरूर शेयर कीजिएगा। I hope आप सबको वीडियो पसंद आई होगी। Thanks so much guys for watching this video. Bye bye.